Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक सुंदर सा डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये देखिए दो कलर्स का डिज़ाइन है जो कि लुक वाइज बहुत सुंदर लग रहा है और देखिए ये दोनों कलर कॉम्बिनेशन भी काफ़ी सुंदर लग रहे हैं। इसे आप baby sweaters में, lady कार्डिगन में और कैप में अप्लाई कर सकते हैं, तो ये बहुत सुंदर लगेगा। इस डिज़ाइन को डालने के लिए आपको थ्री के मल्टीपल पे फंदे लेने हैं और दो फंदे एक्स्ट्रा लेने हैं और ये एट रोज़ का रिपीट पैटर्न है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को डालने के लिए मैंने यहाँ पे तीन के मल्टीपल पे फंदे और दो फंदे एक्स्ट्रा रखे हैं। तो तीन के मल्टीपल पे एटीन फंदे हैं और दो फंदे एक्स्ट्रा हैं, तो इसमें ट्वेंटी फंदे हैं। तो देखिए सबसे पहले हमें बॉर्डर रेडी करना है और बॉर्डर रेडी करने के बाद ही हमारा डिज़ाइन स्टार्ट होगा। तो देखिए सबसे पहले हमें दो बेसिक रोज़ बुननी है। तो देखिए मैं क्रीम कलर से दो बेसिक रो बुनूंगी। तो देखिए बॉर्डर के बाद ये बेसिक रो है राइट साइड से, तो इसे हम इस तरीके से सीधा सीधा बुन के कंप्लीट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, राइट साइड से हमारी फर्स्ट बेसिक रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए ये बैक साइड है और बेसिक रो सेकंड है ये। तो सेकंड रो को हमें देखिए इस तरीके से उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करना है। ये देखिए इस तरीके से हम इसे उल्टा बुनेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारी second row basic row back side से कंप्लीट हो गई है। देखिए फ्रेंड्स, अब हमारी राइट रो आ गई है और अब हमारे यहाँ से डिज़ाइन स्टार्ट होगा और कलर भी चेंज होगा। देखिए फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पे धागा अटैच करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे धागा अटैच कर लेंगे। ये देखिए, और इसे हम यहाँ पे इस तरीके से बांध लेंगे। ये देखिए, और अब हमें क्या करना है, देखिए पहला फंदा हमने एज स्टिच का सीधा बुन लिया। अब देखिए हमें क्या करना है, ये देखिए एक दो तीन, ये जो तीसरे नंबर का फंदा है, जैसे हम सीधा बुनते वैसे ही हमें इस फंदे को इस तरीके से देखिए इस तरीके से सीधा बुनेंगे। ये देखिए, देखिए फंदे के अंदर ही हमें डालना है, देखिए बीच में नहीं डालना है हमें, ठीक है। फंदे के अंदर ही हमें इस तरीके से सिलाई डालनी है। और देखिए यहाँ से हम एक फंदा इस तरीके से लेके आएंगे, ऐसे थोड़ा सा लंबा लेंगे और उसके बाद ये देखिए दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, उसके बाद ये थर्ड फंदे को उतार लेंगे ऐसे। ये देखिए इसको टाइट कर लेंगे यहाँ से। उसके बाद फिर से एक दो और तीसरे नंबर के फंदे को पहले हम बुनेंगे। तो देखिए इस तरीके से, ये देखिए इसे हम बुनेंगे। उसके बाद आगे के दो फंदे हम इस तरीके से सीधे बुनेंगे। ये देखिए फिर से एक दो तीन, तीसरे नंबर के फंदे को हम पहले बुनेंगे इस तरीके से सीधा, इसे थोड़ा लंबा खींचते हुए फिर हम दो फंदे सीधे बुनेंगे ऐसे।
ये देखिए फिर से एक दो तीन, तीसरे नंबर वाले फंदे को हम इस तरीके से सीधा बुनेंगे। उसके बाद आगे के दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक और दो, फिर उसके बाद ये फंदा स्लिप करेंगे ऐसे। फिर से एक दो तीन, ठीक है। तीसरे नंबर के फंदे को हम इस तरीके से सीधा बुनेंगे और देखिए ये फंदा हम सीधा बुनेंगे, दूसरा फंदा भी सीधा बुनेंगे, फिर तीसरा फंदा हम इस तरीके से स्लिप करेंगे। फिर से एक दो तीन, ठीक है। तीसरे नंबर का फंदा हम ये देखिए इस तरीके से बुनेंगे, इसको थोड़ा सा लंबा निकालेंगे, उसके बाद दो फंदे हम ऐसे सीधे बुनेंगे, तीसरा फंदा फिर स्लिप करेंगे ऐसे। ये एज स्टिच है लास्ट में, तो हम इसे सीधा बुन लेंगे ऐसे। ये देखिए ये हमारे डिज़ाइन की रो वन कंप्लीट हो गई है। देखिए फ्रेंड्स अब हमारी बैक रो आ गई है और बैक रो हमें उल्टा उल्टा बुन के रेडी करनी है। तो देखिए इस तरीके से हम उल्टा बुन के बैक रो को कंप्लीट करेंगे। और देखिए ये बहुत ही ईजी डिज़ाइन है, बस आपको राइट रो में ही डिज़ाइन निकालना है, बाकी जो तीन लाइन्स हैं वो उल्टा सीधा बुन के ही आपको कंप्लीट करना है। तो देखिए ये हमारे डिज़ाइन की सेकंड रो है बैक साइड से, तो हम इसे उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट कर रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स अब हमारी थर्ड रो आ गई है। अब हमें थर्ड रो को भी सीधा सीधा बुन के कंप्लीट करना है। और ये जो धागा है हमारे पास, इस धागे को हम इस तरीके से ऊपर ले लेंगे क्योंकि आगे भी हमें इसे यूज़ करना है। तो ये देखिए थर्ड रो हम सीधा सीधा बुन के कंप्लीट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए बैक साइड है और ये फोर्थ रो है, तो फोर्थ रो भी हमें बैक साइड से उल्टा उल्टा बुन के रेडी करनी है। तो हम इसे उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई है और देखिए एक कलर से हम चार लाइंस बुन रहे हैं। अब देखिए हमारी राइट साइड है, अब हमारी फिफ्थ रो है, तो अब हमें कलर भी चेंज करना है। तो फिर से हमें क्या करना है, देखिए फर्स्ट वाला फंदा हम ये देखिए इस तरीके से सीधा बुन लेंगे एज स्टिच का। उसके बाद देखिए एक दो तीन, तीसरा फंदा हम इस तरीके से बुनेंगे, ये देखिए, ठीक है। फिर उसके बाद दो फंदे आगे वाले हम बुनेंगे ऐसे, एक और दो, फिर तीसरे फंदे को स्लिप करेंगे, फिर से एक दो तीन, ठीक है। तीसरे फंदे को हम सीधा बुनेंगे, जैसे नॉर्मल सीधा बुनते हैं, थोड़ा सा इसे लंबा खींच लेंगे। उसके बाद दो फंदे हम सीधे बुनेंगे और इसको स्लिप करेंगे, फिर से एक दो तीन, तीसरे फंदे को हम इस तरीके से सीधा बुनेंगे, थोड़ा सा लंबा खींचेंगे, उसके बाद दो फंदे हम सीधे बुनेंगे ऐसे, थर्ड वाले फंदे को स्लिप करेंगे, फिर से एक दो तीन, तीसरे फंदे को हम इस तरीके से सीधा बुनेंगे और ये देखिए दो फंदे हम फिर सीधे बुनेंगे ऐसे, तीसरा फंदा इसे स्लिप करेंगे, फिर से एक दो और तीन, तीसरा फंदा हम पहले बुनेंगे इस तरीके से, और ये धागा थोड़ा सा लंबा ले लेंगे। फिर उसके बाद दो फंदे हम सीधे बुनेंगे ऐसे और तीसरा फंदा स्लिप करेंगे और एज स्टिच का फंदा है इसे हम सीधा बुन लेंगे। ये देखिए, ये देखिए रो फिफ्थ हमारी कंप्लीट हो गई है। अब बैक साइड है, सिक्स्थ रो है, तो बैक साइड की रो को हमें उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करना है। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स हमारी सिक्स्थ रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए राइट साइड है और सेवन्थ रो है, फिर से हमें सेवन्थ रो को क्या करना है, सीधा सीधा बुन के कंप्लीट करना है। देखिए फ्रेंड्स हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए बैक साइड है, एट्थ रो है, तो बैक साइड के एट्थ रो को हमें उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करना है। देखिए फ्रेंड्स हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई है और ये देखिए ये हमारा डिज़ाइन भी कंप्लीट हो गया है। ये देखिए बहुत सुंदर हमारा डिज़ाइन बनके रेडी हुआ है। ये देखिए सेम डिज़ाइन बनके रेडी हुआ है। अब फिर से हमें ये येलो कलर यहाँ पे लगाना है। जैसे ही हमने यहाँ से स्टार्ट किया था यही एट रोज़ हमें रिपीट करने हैं, तो ये हमारा डिज़ाइन इस तरीके का बनके रेडी हो जाएगा। ये देखिए बहुत इजी डिज़ाइन है, सिर्फ राइट रो में ही हमें ये डिज़ाइन निकालना, बाकी हमारी रोज़ उल्टी सीधी बुन के ही रेडी हो रही है। तो ये देखिए बहुत सुंदर हमारा डिज़ाइन बनके रेडी हुआ है। देखिए फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन पसंद आया, बताने का तरीका पसंद आया, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक share सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thank you.